Hello everyone, once again welcome back on your YouTube channel Dangi Academy. Friends, इस video में आप देखने वाले हैं एमपी के जीके के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आने वाले जो आने वाले कंपटीशन एग्जाम्स में आपकी हेल्प करेंगे। तो बिना video को डिले किए video को स्टार्ट करते हैं। अधर कांच गांव, Adharkanch village known for traditional Galsan Mala of beads is located in which of the following districts of Madhya Pradesh? Adharkanch गांव जो कि मोतियों की पारंपरिक गलसन माला के लिए जाना जाता है, मध्य प्रदेश के निम्नलिखित जिलों में से कहाँ पर स्थित है? धार, अलीराजपुर, मंदसौर या फिर झाबुआ। तो ध्यान कैसे रखना है आपको, अधर को याद रखना है आपको, ध्यान रखिए आप, जैसे कि इसका प्रोनाउंसिएशन हो रहा है अ से, अधर कांच, तो आपको ध्यान रखना है अलीराजपुर। दोनों में सिमिलरिटी से दोनों ही अ से स्टार्ट हो रहे हैं। और ये किसके लिए प्रसिद्ध है? गलसन माला। तो ये जो राजा जी है माला को कहाँ पहन रहे हैं? गले में पहन रहे हैं। इस टाइप से आप इसको थोड़ा सा ट्रिकी बना सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है Lakshmi Narayan temple, a unique style of architecture which is a mixture of fort and temple, is situated in which of the following place of Madhya Pradesh? Lakshmi Narayan मंदिर वास्तुकला की एक अनूठी वास्तुकला की एक अनूठी शैली है जो कि किले और मंदिर का मिश्रण है। मध्य प्रदेश के निम्नलिखित स्थानों में से कहाँ पर है? इंदौर, उज्जैन, मानदाता या ओरछा। तो ध्यान रखिए जो लक्ष्मी नारायण मंदिर है वो कहाँ पर है? ओरछा में है। और ये कैसी शैली से बना है? एक अनूठी शैली है जिसमें किले और मंदिर दोनों का ही मिक्सचर है। मध्य प्रदेश शासन के कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय खालिस्तान में बसे हैं। Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya of government of Madhya Pradesh are resided in छोटे और बिखरे आवासों में, अत्यधिक आबादी वाले केंद्रों में, धार्मिक अल्पसंख्यकों वाले आबादी क्षेत्रों में या बड़े कारखानों के परिसरों में। तो देखिए ये विद्यालय क्यों चलाए जा रहे हैं कि जो ऐसे आवास है जो छोटे-छोटे हैं, बिखरे, ताकि वहाँ की बालिकाओं को भी शिक्षा उपलब्ध हो जाए। तो ये कैसे स्थान पर है? छोटे और बिखरे आवासों में। खनिज संसाधनों की उपलब्धता के अनुसार भारत में मध्य प्रदेश खाली स्थान पर है। यानी यहाँ पर ये पूछा गया है कि जो मिनरल्स रिसोर्सेस है उसके अकॉर्डिंग पूरे इंडिया में जो मध्य प्रदेश का स्थान है वो कौन सा है? पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, तो कौन सा स्थान है? फोर्थ नंबर पे आता है मिनरल्स की कैटेगरी में। तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए कि फर्स्ट नंबर पर कौन सा स्टेट आता है। मधई जंगल मध्य प्रदेश के निम्नलिखित जीव मंडलों में से किसका एक हिस्सा है? पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान या पंचमढ़ी राष्ट्रीय उद्यान। देखिए जो मधई जंगल है वो किसका हिस्सा है, या मध्य प्रदेश में जितने भी जीव मंडल है उसमें से किसका हिस्सा है? तो मधई जंगल सतपुड़ा नेशनल पार्क का एक पार्ट है।
मध्य प्रदेश शासन के द्वारा इकबाल पुरस्कार इस क्षेत्र में उत्कृष्टता के लिए दिया जाता है। Iqbal award is given by government of Madhya Pradesh for the excellence in the field of Hindi साहित्य, शास्त्रीय संगीत, लोक कला या उर्दू साहित्य। तो नाम से ही समझ में आ चुका होगा आपको। तो ये इकबाल अवार्ड किसके लिए दिया जाता है? उर्दू साहित्य के लिए दिया जाता है। 2017 sports person of the year by Sports Illustrated India magazine was awarded to. Sports Illustrated India magazine द्वारा इन्हें वर्ष 2017 के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी के पुरस्कार से सम्मानित किया गया। कौन कौन है वो? उनका नाम बताना है कि कौन है। सुनील छेत्री, नीरज चोपड़ा या विराट कोहली या किदम्बी श्रीकांत। तो उनका नाम है किदाम्बी श्रीकांत। वर्तमान में मध्य प्रदेश में निर्मित सड़कों की कुल लंबाई, तो कितने स्टेट है टोटल आपसे पूछा है कि जो कंस्ट्रक्टेड रोड है एमपी के अंदर उनकी कितनी लंबाई है, तो ध्यान रखिए कितने हैं टोटल 80,000 किलोमीटर से भी ज़्यादा है कंस्ट्रक्शन जिनका हो चुका है। मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश के बुरहानपुर जिले में स्थित नेपा एनपीए लिमिटेड क्या उत्पादन करता है? What does Nepa Ltd located in Burhanpur districts of Madhya Pradesh produce? क्या बनाता है ये? न्यूज़ प्रिंट के लिए फेमस है, तो क्वेश्चन ये भी आ जाता है कि न्यूज़ प्रिंट का कारखाना कहाँ पर है, तो आपको ध्यान रखना है बुरहानपुर के नेपा नगर में। ऑस्कर जीतने वाले पहले भारतीय कौन थे? Who was the first Indian to win Oscar? Satyajit Ray, A R Rahman. Test लगाएंगे तो आपकी तैयारी और बेहतर हो जाएगी, आपको ये समझ में आएगा कि आपने अभी तक कितनी प्रिपरेशन की है। प्ले स्टोर से परीक्षा ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर दी हुई लिंक पर क्लिक करके भी इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर जाना है ग्रुप टू, जैसे कि ऑप्शन यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, टेस्ट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऑप्शंस ओपन हो जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर आपको मिल जाएगा group 2 sub group 4। इसके अलावा यहाँ पर दो ऑप्शन आपको दिखाई देंगे, क्योंकि एक री exam है तो इससे पहले भी यहाँ पर टेस्ट सीरीज उपलब्ध करवाई गई थी। तो आप यहाँ पर क्लिक कीजिए group 2 sub group 4 दिसंबर स्पेशल, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने टेस्ट की जो लिस्ट है वो ओपन होकर आ जाएगी। यहाँ पर आपको फ्री डेमो टेस्ट भी उपलब्ध करवाया गया है, जिसे आप देख सकते हैं कि किस टाइप के टेस्ट यहाँ पर दिए गए हैं। तो यदि आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ओपन हो जाएगा फ्री डेमो टेस्ट। 180 मिनट्स का यहाँ पर टाइम दिया गया है, 200 क्वेश्चन है, ईच क्वेश्चन 1 मार्क्स है। अब पूरा यहाँ पर देखिए आपको एक एक ऑप्शंस, एक एक कैटेगरी के बारे में बताया गया है कि किससे कितने क्वेश्चंस आएंगे। 25 Hindi से, साइंस से 25, mathematics 25, general knowledge 25, English 25, computer knowledge 25, reasoning ability 25, general management 25। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो पूरा डिस्क्रिप्शन दिया गया है यानी एक एक कैटेगरी का, ये एवरेज करके दिया गया है, एक या दो क्वेश्चन ऊपर या नीचे हो सकते हैं। वैसे तो आप exam दे चुके हैं, आपको अनुमान होगा ही किस टाइप के क्वेश्चंस यहाँ पर पूछे गए हैं। तो अब आपको क्लिक करना है स्टार्ट टेस्ट पर। तो जैसे आप इसको स्टार्ट करेंगे आपके सामने क्वेश्चंस ओपन होके आ जाएंगे।
तो मैं आपको ये video ज़्यादा लंबा ना हो, क्वेश्चंस आप रीड करके इसके आंसर दीजिएगा। मैं आपको सिर्फ एक डेमो के तौर पर बता रही हूँ काव्य कितने प्रकार के कहे गए हैं। तो सपोज़ कीजिए हमने ये ऑप्शंस को चूज़ कर लिया है, नेक्स्ट करते जाना है। अक्षरा पत्रिका का प्रकाशन कहाँ से होता है, तो इस टाइप से आप इसको कर सकते हैं। अब आपको क्या करना है, जब आपका टेस्ट कंप्लीट हो जाए तो आप इसको चेक कर सकते हैं। यहाँ से आप इसको चेक कर सकते हैं कि जब आपका पूरा टेस्ट हो जाता है कि यदि हमारा कोई क्वेश्चन छूट तो नहीं गया है, तो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। ऐसा ही आपने exam में भी देखा होगा, वहाँ पर भी इस टाइप के ही ऑप्शन दिए हुए होते हैं। साइंस एक एक कैटेगरी का ऑप्शन उपलब्ध है इसमें भी, टेस्ट के अंदर भी। तो आप देख सकते हैं कि कोई क्वेश्चन आपका छूट गया है या आपने मार्क किया है इसको बाद में देखने के लिए, या किसी का अनआंसर्ड आपने किया है या किस क्वेश्चन पर आप एक्टिव हैं। जब आपका टेस्ट पूरा हो जाता है तब आपको इस ग्रीन बटन सबमिट पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको दिख जाएगा कि आपने कितने कितने क्वेश्चन अटैम्प्ट किए हैं, कितने के आंसर नहीं दिए हैं और कितने क्वेश्चंस को विजिट अभी तक नहीं किया है। आप आपको इसको सबमिट करना है तो सबमिट कर दीजिए आप यहाँ से। इसके बाद आप अपना रिजल्ट स्क्रीन पर देख पाएंगे कौन सी रैंक रही है आपके, जितने भी स्टूडेंट ने अभी तक इस टेस्ट को अटैम्प्ट किया है उसमें आपकी रैंक ये यहाँ पर बता देगा कितने क्वेश्चन करेक्ट हैं, कितने अनकरेक्ट हैं। अब आपकी रैंक क्या है और यहाँ से आपने जो टेस्ट अटैम्प्ट किया है उसके आंसर भी आप सी आंसर पर क्लिक करके देख सकते हैं। एक एक पोर्शन का ये रिजल्ट बता देगा आपको। इस टाइप से आप क्लिक करके इन पे देख सकते हैं। यहाँ पर भी आपका बता देगा कि आपका टॉपर कंपैरिजन कितना रहा है, किसकी रैंक फर्स्ट रही है, कितने कितने क्वेश्चंस अटैम्प्ट किए हैं। तो सी आंसर पर यदि आप क्लिक करते हैं तो ये आपको पूरे आंसर्स बता देगा। देखिए फ्रेंड्स, यदि आप इस टेस्ट सीरीज़ को फ्रेंड्स यदि आप इस टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन करना को ज्वाइन करना चाहते हैं और इसे परचेस करना चाहते हैं तो आपको क्लिक करना होगा अनलॉक कोर्स पर। जैसे ही अनलॉक कोर्स पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा pay at once rupees two hundred ninety nine. But यदि आप यहाँ पर यदि आप मेरा कूपन कोड Dangi फिफ्टी यूज़ करते हैं तो आपको यहाँ पर फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। देखिए जो टेस्ट सीरीज़ 299 की थी अब वो आपको मिलेगी 149 में। तो फ्रेंड्स ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट ज़रूर लगाइए ताकि आपकी प्रिपरेशन और बेस्ट हो सके और आपके सिलेक्शन के ज़्यादा से ज़्यादा चांस बढ़ सके। तो इस टाइप से आप इस टेस्ट सीरीज़ को परचेस कर सकते हैं। फ्रेंड्स जैसा कि स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा होगा ये मेरा कूपन कोड है। तो टेस्ट ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर लगाइए और अपनी तैयारी को बेहतर कीजिए। गुरुदत्त, भानु अथैया, तो किसने सबसे पहला ऑस्कर जीता था? भानु अथैया ने ऑस्कर जीता था। अब आपको कैसे इसको ध्यान रखना है, देखिए ऑस्कर, अथैया और तो आप ऐसे ध्यान रख सकते हैं भानु ऑस्कर, भानु ऑस्कर याद रखेंगे आप, भानु ऑस्कर तो आपको माइंड में बिल्कुल याद रहेगा। मूल पंचतंत्र किसके द्वारा लिखी थी? The original Panchatantra was written by, बहुत फेमस क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा ऑप्शन देखते ही। पंडित विष्णु शर्मा के द्वारा पंचतंत्र की कहानियां लिखी गई थी। सर्वश्रेष्ठ फिल्म के गोल्डन पीकॉक अवार्ड निम्नलिखित में से किस फिल्म समारोह में दिया जाता है?
The Golden Peacock Award for the best film is awarded at which of the following film festivals? Cannes film समारोह, भारत का अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह, वेनिस फिल्म समारोह या गोल्डन ग्लोब। तो गोल्डन पीकॉक अवार्ड किसके लिए दिया जाता है? भारत का या international film festival of India में गोल्डन पीकॉक अवार्ड दिया जाता है। मध्य प्रदेश के निम्नलिखित स्थानों में से कहाँ गन गैरेज की फैक्ट्री है? तो कहाँ पर है गन गैरेज की फैक्ट्री? जबलपुर में है। गन गैरेज कहाँ पर है? जबलपुर में। A traditional community of singers based in Baghelkhand region of Madhya Pradesh is. Madhya Pradesh के बघेलखंड क्षेत्र में स्थित गायकों का एक पारंपरिक समुदाय है। क्या है? बम्बुलिया, रेवात, अल्हेद, बसदेव। क्या नाम है उसका? Basdev. The Bhimbetka rock shelter in Madhya Pradesh was discovered and revealed to the world by. Khalistan के द्वारा मध्य प्रदेश में भीमबेटका शैलाश्रय की खोज की गई और दुनिया को बताया गया कि किसने बताया ये? ताराचंद ने, सच्चिदानंद सहाय, बिंदेश्वरी प्रसाद मिश्रा या वी एस वाकणकर। तो जो भीमबेटका की गुफाएं, आपको ईयर भी इसका ध्यान रखना है कि कब खोज की गई थी और किस ईयर में इनको यूनेस्को की सूची में सम्मिलित किया गया था। तो देखिए इस टाइप के क्वेश्चन भी इस एग्जाम्स में पूछे गए थे, तो आप सूची बना लीजिए कि यूनेस्को की सूची में पूरे भारत देश के और ख़ासकर एमपी के किस किस स्थल को किस किस ईयर में सम्मिलित किया गया था। यहाँ पर इसका आंसर देख लेते हैं, इसका आंसर हो जाएगा वी एस वाकणकर। वधुत्सव के लिए संधि विच्छेद को चुनिए। तो मैं संधि और समास को पूरे डिटेल में मैं आपको बता चुकी हूँ एक video में, और साथ ही इसकी शॉर्ट ट्रिक भी मैंने आपको प्रोवाइड की है। तो यदि आपने उन video को अभी तक नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आई बटन में आपको उसकी लिंक मिल जाएगी, जिसके थ्रू भी आप डायरेक्ट उन video को देख सकते हैं। इससे आपको बहुत ईजी समझ में आ जाएगा कि किसमें कौन सा संधि है और कौन सा समास है और किस तरह से इसका विग्रह होता है। उदाहरण के द्वारा मैंने उसमें आपको समझाने की कोशिश की है, तो उन video को जरूर देखिए। आप, आप डायरेक्ट भी सर्च करके या प्लेलिस्ट के थ्रू भी उन video को देख सकते हैं। तो देखिए वधु उत्सव क्या हो जाएगा? वधु प्लस उत्सव। बादाम का शुद्ध रूप निम्न में से कौन सा है? तो देखिए बादाम जनरली कभी भी नहीं बोला जाता है, क्या बोलते हैं? बादाम। गिरीश के लिए, गिरीश के लिए सही संधि विच्छेद को चुनिए। गिरी प्लस ईश। तो इसमें सिर्फ आपको मात्राएं ध्यान रखनी है कि कौन सा इसका सही होगा। तो इसी को देखिए आप, यहाँ पर जो मात्राएं लगी है वही यहाँ है और प्लस हो जाएगा ईश, और ये छोटी और ये वाली मात्रा मिलकर जो बना रही है ये आपकी बन जाएगी ये वाली मात्रा। तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइए कि इसमें कौन सी संधि है, स्वर संधि का कौन सा भेद इसमें विद्यमान है। जिसका अंत ना हो के लिए शब्द निम्न में से कौन सा है? जिसका कभी भी अंत ना हो उसे कहा जाता है अनंत।
के लिए सही पर्यायवाची वाले शब्दों की पंक्ति को चुनिए, यानी सूर्य के सारे जो सही पर्यायवाची शब्द है वो किसमें विद्यमान है। तो देखिए रवि, दिनकर सभी में आपको मिल रहा है सिर्फ, और अंशुमाली, लेकिन आपको मात्राएं ध्यान रखनी है। तो स्टार्टिंग से देखिए रवि यहाँ दिख जाएगा आपको, उसके बाद दिनकर ये सही है, और अंशु, अंशुमली, अंशुमाली। जो कभी भी बूढ़ा ना हो, जो बूढ़ा ना होगा वो उसे क्या कहा जाएगा? अजर। और अमर जिसकी कभी भी मृत्यु ना हो। सर्प के लिए सही पर्यायवाची क्या होगा? तो भुजंग, उरंग और व्याल। तो व्याल कौन सा रखना है आपको? आधा व, याल, भुजंग और उरग। दांत खट्टे करना मुहावरे का अर्थ बताना आपको। दांत खट्टे करना यानी किसी को भी हरा देना, तो आंसर हो जाएगा हराना। अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनना यानी अपने ही अपनी प्रशंसा स्वयं कर रहा है यहाँ पर, तो क्या आंसर हो जाएगा? अपने मुंह मिट्ठू बनना यानी अपनी प्रशंसा स्वयं करना। पंडित का विलोम शब्द क्या होगा? तो जनरली पंडित का जो वर्ड है वो कैसे बना है? जो विद्वान होते थे, जो पढ़े लिखे होते थे, जनरली उन्हें पंडित कहा गया है। तो इसका जो अपोजिट वर्ड होगा वो हो जाएगा मूर्ख। मन माना का सही सामासिक विग्रह निम्न में से कौन सा है? मन माना यानी मन से माना। तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए फ्रेंड्स कि इसमें कौन सा समास है। तो इसके लिए आप चाहे तो समास वाली video देख सकते हैं, वहाँ से आपको समझ में आ जाएगा कि इसका विग्रह कैसे होगा और इसमें कौन सा समास है। अति उपसर्ग से बना शब्द निम्न में से कौन सा है? अत्यधिक, अत्यधिक, आत्मिक या अत्यधिक। तो अति से क्या बना है? अत्यधिक। निंदा का निम्न में से कौन सा सही विलोम शब्द है? सस्ती, स्तुति, स्तुति या स्तुति। तो आपको मात्राएं ध्यान रखनी। निंदा तो इसका विपोजिट हो, इसका अपोजिट हो जाएगा स्तुति करना। करुण रस का स्थायी भाव क्या है? रुदन, शोक, करुणा या विलाप। तो करुण का स्थायी भाव क्या होता है? शोक। मैया में तो चंद्र खिलौना ले हो उपरोक्त पंक्ति में निम्न में से कौन सा अलंकार है? तो देखिए यहाँ पर क्या है? रूपक अलंकार है। तो फ्रेंड्स इस video में इतना ही। आने वाले video में मैं आपको और क्वेश्चंस प्रोवाइड करवाऊंगी, तो चैनल के साथ बने रहिए। Thank you for watching.